इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे GLENMARK PHARMA के बारे में, जिसने कि क्वार्टर वन के नंबर्स को पब्लिश कर दिया। तो चलिए देखते हैं आज की बीओडी का आउटकम क्या देखने को मिल रहा है। तो कंपनी ने सिर्फ और सिर्फ क्वार्टर वन को लेकर अनाउंसमेंट करी, जिसमें कि standalone plus consolidated results हैं along with the limited review reports. उसके अलावा अनदर कोई भी अनाउंसमेंट नहीं है। तो dividend, बोनस या फिर स्प्लिट से रिलेटेड कोई भी न्यूज़ नहीं है। तो चलिए देखते हैं GLENMARK फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड के इस बार के कंसोलिडेटेड नंबर्स कैसे रहे। सारे फिगर मिलियंस में, इन करोड़ में बात करेंगे। क्वार्टर वन की अर्निंग से क्वार्टर फोर की, देन लास्ट ईयर का क्वार्टर वन का डेटा आपको थर्ड कॉलम में देखने को मिलेगा। और वीडियो दोस्तों एच डी क्वालिटी में अवेलेबल है, तो आप क्वालिटी बढ़ा सकते हैं, तो आपको नंबर्स क्लियरली दिखेंगे। तो बात करते हैं पहले टोटल रिवेन्यू की, जो कि ईयरली बेसिस पे 3036 से 3244 पे आ गए, क्वार्टरली 3000 से 3200 करोड़ पे। तो क्वार्टर प्लस ईयरली दोनों ही जगह रिवेन्यू बढ़ा है। और मार्केट का जो अनुमान था रिवेन्यू को लेके वो 3295 करोड़ का था, जो कि इस बार 3244 पे आ गया। तो मार्केट एस्टिमेट के हिसाब से थोड़े से रिवेन्यू डाउन है, बट ग्रोथ आपको दोनों जगह देखने को मिलेगी। देन उसमें आप अदर इनकम ऐड करेंगे तो आएगी टोटल इनकम, जो कि 3000 करोड़ से 3200 पे आ गई, क्वार्टरली 3800 से कम होकर 32 पे, क्योंकि क्वार्टर फोर में अदर इनकम 700 करोड़ से ऊपर की थी, जो कि इस बार 300 करोड़ की, जिसकी वजह से quarter on quarter total income down हो गई और ईयरली बेसिस पे आपको इनकम बढ़ती हुई देखने को मिलेगी। देन डिस्कस करते हैं कंपनी के एक्सपेंसेस, जो कि होते हैं खर्चे। तो ईयरली खर्चे 285 से कम होकर 281 पे आ गए, क्वार्टरली 285 से सॉरी 2800 से 2800 के करीबन। तो एक्सपेंसेस इस बार आपको क्वार्टर प्लस ईयरली दोनों जगह कम देखने को मिलेंगे। ईयरली 2852 से 2813 पे आ गए, क्वार्टरली 2858 से 2813 पे। तो एक्सपेंसेस दोनों ही जगह डाउन है कंपनी के इस बार। देन डिस्कस करते हैं कंपनी को टोटल प्रॉफिट या loss for the period after all the adjustment कितना हुआ। तो अगर बात करी जाए कंपनी के टोटल प्रॉफिट जो लास्ट ईयर थे वो हमें कितने देखने को मिले, जो कि अगर आप देखेंगे तो लास्ट ईयर क्वार्टर वन में जो कंपनी के टोटल प्रॉफिट थे वो अप्रॉक्स थे आपको 116 करोड़ के, वो इस बार 345 करोड़ पे आ गए। तो काफ़ी अच्छा जंप है ईयरली बेसिस पर। क्वार्टर फोर की बात करी जाए तब कंपनी के टोटल प्रॉफिट थे 1138 करोड़ के कंपनी को लॉस हुए थे, इस बार 345 करोड़ का कंपनी को प्रॉफिट हुआ। और मार्केट का अनुमान था 313 करोड़ का, यानी कि 313 करोड़ का एस्टिमेट लगाया गया था, जो कि पूरी तरीके से हमें बीट होता हुआ देखने को मिल रहा है। तो quarter on quarter plus year on year basis दोनों ही जगह काफ़ी अच्छे नंबर से ईयरली प्रॉफिट डबल से ज़्यादा हो चुके हैं। और quarter on quarter quarter four में कंपनी को 1100 करोड़ का लॉस था, इस बार कंपनी को प्रॉफिट हुआ है। सेम रिफ्लेक्शन ईपीएस में 5.31 से ईयरली 12 पे आ गया, क्वार्टर फोर में लॉस था तो नेगेटिव का 43 से ईपीएस इस बार पॉजिटिव का 12 पे आ गया। ओवरऑल काफ़ी अच्छे नंबर से मार्केट का भी एक बिल्कुल पॉजिटिव रिएक्शन होगा इस पर। तो आपके पास GLENMARK PHARMA के कितने शेयर्स हैं कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।